ग्रामीण डाक सेवकों के लिए एक नया स्कीम लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है ग्रामीण डाक सेवक फाइनेंशियल Upgradation Scheme 2024। इस स्कीम के बारे में हम आगे जानेंगे कि आपको सालाना कितनी वित्तीय सहायता राशि दी जाएगी। देखिए, यह जो डिमांड है फाइनेंशियल Upgradation Scheme 2024, इसकी डिमांड जीडीएस यूनियन द्वारा काफ़ी पहले रखी गई थी, जिसको सरकार ने अभी मान लिया है। तो चलिए जानते हैं इस स्कीम के बारे में। अगर आप जीडीएस में 12 साल, जीडीएस में अगर 12 साल सर्विस कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको 360 रुपये हर महीने आपको सैलरी में दिया जाएगा एक्स्ट्रा ऐड करके। तो इसमें आपको डीए नहीं मिलेगा, ध्यान रखिएगा, इसमें कोई भी डीए नहीं मिलेगा। ये अमाउंट जो होगा ये फिक्स्ड अमाउंट होगा 360 रुपया। उसके बाद 24 साल अगर कंप्लीट कर चुके हैं जीडीएस में तो आपको 820 रुपया फिक्स्ड अमाउंट आपको मिलेगा, 820 रुपया। इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होगी बीच में, क्योंकि इस पर कोई डीए वगैरह नहीं लगेगा। तो 820 रुपये हर महीने आपको दिया जाएगा। उसके बाद 36 साल अगर जीडीएस में सर्विस कंप्लीट कर चुके हैं तो आपको 1420 रुपये हर महीने आपको फिक्स्ड अमाउंट दिया जाएगा। अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन कैसे किया जाएगा, तो उसके लिए हर एक जीडीएस का एक स्पेशल परफॉर्मेंस रिपोर्ट बनाया जाएगा। यानी हर एक जो एलिजिबल जीडीएस है जिसका सर्विस कंप्लीट हो चुका है 12 साल, 24 साल और 36 साल, तो उसका एक स्पेशल परफॉर्मेंस रिपोर्ट बनाया जाएगा। और ये किसके द्वारा बनाया जाएगा, तो ये सब डिविजनल हेड या यूनिट इंचार्ज के द्वारा बनाया जाएगा, या एल एंड एबव के जो अधिकारी होंगे उनके द्वारा बनाया जाएगा। एल एंड एबव यानी जो आपके एसओ के जो एसपीएम है, अगर एल एस पी एम है तो भी उनके द्वारा यह रिपोर्ट तैयार किया जा सकता है। उसके बाद इस रिपोर्ट को स्क्रीनिंग कमेटी के पास भेज दिया जाएगा। स्पेशल रिपोर्ट जो है स्क्रीनिंग कमेटी के पास भेज दिया जाएगा एग्जामिन के लिए। तो स्क्रीनिंग कमेटी में कौन-कौन रहेंगे, तो डिप्टी एसपी, डीएसपी रहेंगे, एएसपी हेडक्वार्टर रहेंगे, उसके बाद इंस्पेक्टर लेवल के अधिकारी होंगे जो कि डिविजनल हेड यानी जो एसएसपी होंगे, एसपी होंगे, वे जो इंस्पेक्टर लेवल के एक अधिकारी को नियुक्त करेंगे। तो तीन अधिकारी होंगे टोटल, डिप्टी एसपी, एएसपी और इंस्पेक्टर। उसके बाद इस रिपोर्ट को एग्जामिन किया जाएगा इन अधिकारियों के द्वारा। उसके बाद ऑर्डर इशू किया जाएगा डिविजनल हेड। उसके बाद एसपी या जो एसएसपी होंगे, जो भी आपके डिविजनल हेड होंगे, वे जो है ऑर्डर इशू करेंगे 31 जुलाई या 31 जनवरी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि service complete during first half, अगर फर्स्ट हाफ में आपका सर्विस कंप्लीट होता है तो उस केस में जनवरी टू जून में अगर कंप्लीट होता है तो आपका जुलाई में ऑर्डर निकाला जाएगा, इसे थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ऑर्डर आ जाएगा। उसके बाद अगर आपका सर्विस सेकेंड हाफ में कंप्लीट होता है जुलाई से दिसंबर में, तो 31 जनवरी तक ऑर्डर निकाला जाएगा। सपोज कोई जीडीएस है जो कि जिसका सर्विस जो है फरवरी में 12 साल कंप्लीट हो रहा है, तो इस केस में अभी क्या होगा, 12 साल कंप्लीट हो चुका है फरवरी में, तो ऐसा नहीं कि आपको मार्च से फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का बेनिफिट मिलेगा। तो उसके लिए आपको फर्स्ट सेशन जो फर्स्ट हाफ का वेट करना पड़ेगा, जो कि जनवरी टू जनवरी टू जून होता है, जनवरी टू जून, तो आपका जुलाई में ही ऑर्डर निकाला जाएगा। और जुलाई में जो ऑर्डर निकाला जाएगा तो आपको जुलाई से ही इसका बेनिफिट मिलेगा फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का। उसके बाद अगर मान लीजिए कोई जीडीएस है जो कि सितंबर में जिसका 12 साल कंप्लीट हो रहा है तो फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का बेनिफिट उसको जनवरी से मिलेगा। उसके बाद बात करेंगे स्पेशल परफॉर्मेंस रिपोर्ट कब तैयार किया जाएगा, फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का ऑर्डर कब इशू किया जाएगा, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो इंस्पेक्टर एस डी I first अप्रैल से 10 जून के बीच में रिपोर्ट तैयार करेंगे, उसके बाद 15 जून को स्क्रीनिंग कमेटी के पास सबमिट करेंगे। उसके बाद फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में स्क्रीनिंग कमेटी जो है इसको स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा अप्रूव किया जाएगा। उसके बाद उसी तरह से 15 जुलाई में डिविजनल हेड द्वारा ऑर्डर इशू किया जाएगा फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का। उसके बाद सेकंड हाफ में देखिए यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर से 10 दिसंबर के बीच में रिपोर्ट तैयार किया जाएगा। उसके बाद 15 दिसंबर तक इसको सबमिट करना पड़ेगा एसडीआई इंस्पेक्टर को स्क्रीनिंग कमेटी के पास। उसके बाद फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा इसको अप्रूव किया जाएगा। उसके बाद पंद्रह जुलाई सॉरी पंद्रह जनवरी को यहाँ पे ऑर्डर इशू किया जाएगा डिविजनल हेड द्वारा। अब बात करेंगे कि Gds financial Upgradation scheme के लिए जो स्पेशल परफॉर्मेंस रिपोर्ट हर एक जीडीएस का एलिजिबल जीडीएस का तैयार किया जाएगा, उसमें क्या क्या कॉलम है। तो ये एसडीआई जो भी आपके एसडीआई होंगे उनको ये रिपोर्ट जो है स्क्रीनिंग कमेटी के पास सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद स्क्रीनिंग कमेटी सबमिट करने के बाद, अप्रूव करने के बाद जो डिविजनल हेड होंगे आपके ऑर्डर इशू करेंगे, तभी आपको फाइनेंशियल Upgradation scheme का लाभ मिलेगा। तो क्या क्या कॉलम है देख सकते हैं। नेम आपका यहाँ पे भरना होगा, डेजिग्नेशन है, उसके बाद कब ज्वाइन किया आपने, basic T R C S slab क्या, अनऑथराइज एब्सेंस के बारे में भरना पड़ेगा, ठीक है, period of unauthorised absent put off duty के बारे में भरना पड़ेगा, और कोई पेनल्टी है तो यहाँ पे भरना पड़ेगा, क्रिमिनल प्रोसीडिंग क्रिमिनल केसेस के बारे में यहाँ पे भरना पड़ेगा, पेंडिंग है कि नहीं आपके अगेंस्ट में। उसके बाद रिफ्रेशर कोर्स, तो देखिए यहाँ पे ये कॉलम नौ नंबर पॉइंट देखिए यहाँ पे सीरियल नंबर नौ में यहाँ पे एक रिफ्रेशर कोर्स आपको कंप्लीट करना पड़ेगा डाक कर्मयोगी पर। तो रिफ्रेशर कोर्स कंप्लीट करने के बाद ही आपको फाइनेंशियल अपग्रेडेशन किया जाएगा, ठीक है। अगर इस कोर्स को आप कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपका जो है अपग्रेडेशन होल्ड पे रखा जाएगा। अगर आप रिफ्रेशर कोर्स नहीं करते हैं तो आपको फाइनेंशियल Upgradation scheme का लाभ नहीं मिलेगा। तो इसको कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है, तो उसका यहाँ पे डिटेल भरना पड़ेगा कि कब कंप्लीट किया आपने। उसके बाद दस नंबर में यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट के लिए कुछ कमेंट है तो यहाँ पे भरना पड़ेगा। उसके बाद आपको P O S B, P L I, R P L I का नॉलेज है कि नहीं, रूलिंग के बारे में नॉलेज है कि नहीं, यहाँ पे भरना पड़ेगा। उसके बाद आप इनिशिएटिव लेते हैं कि नहीं, मेला वगैरह ऑर्गेनाइज करते हैं कि नहीं, मार्केटिंग वगैरह में करते हैं कि नहीं, बिजनेस प्रोक्योरमेंट में कैसा परफॉर्मेंस आपका यहाँ पे भरना पड़ेगा। उसके बाद डिवाइस, स्मार्टफोन, आप जो मोबाइल वगैरह हैंडल करने में आप सक्षम है कि नहीं है, कैपेबल है कि नहीं, यहाँ पे भरना पड़ेगा।
उसके बाद डिलीवरी परफॉर्मेंस आपका कैसा है यहाँ पे भरना पड़ेगा। जिस भी स्कीम में इंसेंटिव मिलता है तो उसमें आपका परफॉर्मेंस क्या है, जैसे I P V P हो गया, P L I R P L I होगा, तो उसमें आपका परफॉर्मेंस कैसा है उसको यहाँ पे भरना पड़ेगा। उसके बाद फाइनेंशियल अपग्रेडेशन के लिए जो है आप रिकमेंड करते हैं कि नहीं, यहाँ पे भरना पड़ेगा। तो ये एस डी आई भरेंगे, ध्यान रखिएगा ये आपको नहीं भरना हुआ। If not recommended the reasons thereof, तो अगर रिकमेंड नहीं करते तो यहाँ पे उसका रीजन एस डी आई को लिखना पड़ेगा। वो उसके बाद यहाँ पे एस डी आई जो है अपना सिग्नेचर कर देंगे और उसको स्क्रीनिंग कमेटी के पास भेज देंगे। फिर वे लोग एग्जामिन करेंगे। एग्जामिन करने के बाद जो है फाइनल ऑर्डर एसएसपी या एसपी के द्वारा, जो भी आपके डिविजनल हेड है उनके द्वारा ये ऑर्डर इशू किया जाएगा फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके अगेंस्ट में कोई भी चार्जेस, कोई भी पेनल्टी, कोई भी डिसिप्लिनरी एक्शन लिया गया है तो उस केस में आपको फाइनेंशियल Upgradation scheme का बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो आज के वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़िए, आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़िए, वेबसाइट पर भी विजिट करिए। तो चलिए मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.